इस नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले क्या करना है, एक कढ़ाई में एक कप पानी डालेंगे। अभी पानी गर्म हो गया है तो अब गर्म पानी में क्या करेंगे, नमक डाल देंगे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। तो अब गर्म पानी में डाल देंगे आधा कप चावल का आटा। आधा कप चावल आटा में एक कप पानी डालना है, क्योंकि एकदम हमें सॉफ्ट आटा चाहिए। तो बस अब मिक्स करते जाएंगे, गर्म पानी में इसे पका लेना है। गर्म पानी में पकाने से क्या होता है, चावल आटा का कुछ भी आप बनाओगे ना एकदम सॉफ्ट बनेगा। दो से तीन मिनट लगता है चावल आटा को पकाने में, अच्छी तरह से पक चुका है। पकने के बाद एकदम सॉफ्ट हो गया, आप देख सकते हैं। मिक्स करने से ही पता चल रहा है और हाथ में बिल्कुल भी चिपकेगा नहीं। तो अब गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं और इसे एक बर्तन में निकाल लेते हैं। तो हमने इसे एक बर्तन में निकाल लिया है, पूरी अच्छी तरह से ये ठंडा भी हो गया है। अब क्या करना है, हल्का सा हाथ में तेल लगा लेना है या फिर पानी, दोनों में से कुछ भी, और अच्छी तरह से इस तरह से मसल मसल के सॉफ्ट डो जैसा कर देना है, क्योंकि इसमें ना गुठलियाँ रहती है। जब जैसे भी चावल का आटा आप पकाओगे ना तो गुठलियाँ बन जाएगी ठंडा होने के बाद। तो देखिए एकदम सॉफ्ट आटा लग के रेडी हो गया। अब क्या करेंगे, सिंपल सा स्टफिंग बनाएंगे। उसके लिए दो उबला हुआ आलू लेंगे जिसको हमने मैसर से मैश कर लिया है। तो अब इसमें डाल देते हैं एक कटा हुआ प्याज। यदि आप प्याज खाते हैं तो डालें और नहीं खाते हैं तो स्किप भी कर सकते हैं। तो अब इसमें डाल देते हैं थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया पत्ती, थोड़ा सा डालेंगे आधा चम्मच के करीब कसूरी मेथी, नमक डाल देंगे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, एक चौथाई चम्मच डालेंगे जीरा पाउडर, एक चौथाई चम्मच डालेंगे चिली फ्लेक्स। चिली फ्लेक्स की जगह आप हरी मिर्ची को भी काट के डाल सकते हैं। तीखा आप अपने अनुसार कम या ज़्यादा कर लें। थोड़ा सा टेंगी टेस्ट लाने के लिए डाल देंगे एक चौथाई चम्मच अमचूर पाउडर या फिर चाट मसाला, जो है आपके पास, दोनों में से कुछ भी आप ले सकते हैं। अब इन सभी चीज़ों को आलू में अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। तो अब ये मिक्स हो गया है। तो अब ये चटपटा सा स्टफिंग बन के रेडी हो गया। तो अब इस चावल आटे से एक मीडियम साइज़ का लोई लेंगे। अब इस लोई को बेल लेना है। चावल आटा रहने के कारण बहुत स्मूथ बेलन चलता है, बिल्कुल भी नहीं चिपकता भी नहीं है, लेकिन थोड़ा सा किनारे आप देख सकते हो क्रैक्स आएंगे। तो चावल आटा का पहचान है कि थोड़ा सा क्रैक्स रहेगा ही। तो हमने एकदम पतला में बेल लिया है इसे। अब क्या करेंगे, जो आलू का स्टफिंग हमने बना के रेडी कर रखा है ना, उस स्टफिंग को इस तरह से बीच में डालेंगे। बहुत ज़्यादा नहीं डालना है और कम भी नहीं डालना है, बीच में डालना है इस तरह से। अब बस अब रोल कर देंगे। रोल कर देंगे मीन्स फोल्ड कर देंगे। गोल तो रोल होगा नहीं, चावल आटा का है, तो अपने हिसाब से आप रोल कर लें कि सेकने में भी आसानी हो। तो बस इस तरह से अच्छी तरह से दोनों साइड फोल्ड कर लेना है, पैक कर देना है कि मसाला निकले नहीं। तो बाकी का भी सेम इसी तरह से हम बना के रेडी कर लेंगे। तो हमने तीन पीस बना के रेडी कर लिया है। तो अब इसे सेकेंगे। आप चाहें तो शैलो फ्राई भी कर सकते हैं, पैन फ्राई भी या डीप फ्राई, जैसा आपको सुविधा लगे उस हिसाब से कर लें। तो हल्का सा तेल डालेंगे। आज मैं यहाँ पे तवा फ्राई कर रही हूँ। तो अब इसके ऊपर थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल देंगे कि देखने में सुंदर लगे, और साथ में इसके ऊपर थोड़ा सा धनिया पत्ती स्प्रिंकल कर देंगे और इस तरह से एक एक पीस करके डाल देंगे।
और डाल के गैस का फ्लेम हाई कर देंगे, हाई फ्लेम में सेकेंगे क्योंकि चावल आटा रहने के कारण जलता नहीं है। तो अब इसे एक एक बार करके पलट लेते हैं, पलट के दूसरे साइड भी सेम इसी तरह से सेक लेंगे। तो अच्छी तरह से स्पैचुला से इस तरह से हल्का हल्का प्रेस करके आप सेकें, कच्चा बिल्कुल भी नहीं लगता है और बहुत ज़्यादा कलर नहीं आएगा इसके ऊपर ब्राउन, क्योंकि चावल आटा का है ना, लेकिन एकदम क्रिस्पी हो जाएगा। तो देखिए अब ये बन के रेडी हो गया, तो अब इसे हम निकाल लेते हैं। तो आप इस नाश्ते को ग्रीन चटनी के साथ भी खा सकते हो या फिर चाय, काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगता है और कम तेल में बन के रेडी हो जाता है। तो फ्रेंड्स, अगर आज की ये रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।